इडिय की रिमान पर जब से दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजवाल गए हैं तब से आप और बीजेपी के भी जबरदस थंगामा मचा हुआ है बीजेपी जहां केजवाल का स्थीफा मांग रही है तो वहीं दूसी तरफ आमादमी पाती एलान कर रही है कि केजवाल जेल से ही दिल्ली सरकार चला सकते हैं इस दावे ने उस वक्तूल पकड़ लिया जब दिल्ली सरकार में मत्वी आतिशी ने चिथी से दावा किया कि सीमकेजवाल ने जेल से दिल्ली में पानी सप्लाई को लेकर एक सीधा आदेश उन्हें दिया है इस दावे के बाद से दिल्ली की सियासत में कौहराम मचना शुरू हो गया है आपका भाई, आपका बेटा, लोगे का बनाए सौ करोड के शराब भोटाले ने दिल्ली सरकार को उस दौर में पहुँचा दिया है जहां आपके जिवाल एडी की कस्टडी में जेल से सरकार चलाने को मजबूर हो गए है आप इन तीन तस्वीरों से समझे इस वक्त दिल्ली में चल क्या रहा है पहली तस्वीर में दिल्ली सरकार में मंत्री आद्रिक्षी दावा कर रही है कि स्टीम के जिवाल ने दिल्ली में होली के मौके पर पानी की सपलाई सही तरह से बनी रही से लेकर के जिवाल ने जेल से पहला आदेश उने दिया है दूसरी तस्वीर मुख्मंत्रिय अर्विंद के जिवाल की है जो इस वक्त E.D. की रिमान पर है और उनसे लागतार पूचता चो रही है 28 मार्च तक के जिवाल E.D. की रिमान पर रहेंगे जब की तीसरी तस्वीर में बीजेपी के नेता जेल से सरकार चलारे का दावा करने वाले आप नेताओं पर भड़क रहे हैं और इसे दिल्ली सरकार की ड्रामे बाजी बता रहे है 100 करोड के शराब घोटाले को लेकर दिल्ली में जबरदस्त घदर मचा हुआ है बीजेपी के जिवाल सरकार के खिलाफ पदर्शन कर रही है तो ही आप के जिवाल की गिरिफतारी और डिमान को लेकर केंद सरकार की तानाशा ही बता रही है आप ये भी जानलीजिए कि क्या वाकई में जेल से सरकार चलाना के जिवाल के लिए आसान रहेगा क्योंकि इसमें कई ऐसे पेछ हैं जो वाकई के जिवाल के बड़ी चुनौती सावित होंगे इसलिए बीजेपी बार बार कह रही है कि केजवाल को मुख्यमत्री पत्र बने रहने का कोई अधिकार नहीं है इसलिए उन्हें इस्तिफा दे देना चाहिए की कॉंगरेस ने अर्विंद केजिरिवाल जी के खिलाफ कंप्लेंट करके कहा था इन पे कारवाई करो आज जब से अर्विंद के जिर्वाजी के गिरफतारी हुई है ना सिर्फ आम लोग बलकि पूरा विपक्ष एक जुट हो करके इस ताना साही के खिलाफ खड़ा हुआ है अगर मुख्यमंत्री सरयान गिरफतार हो सकता है तो इस देश की अंदर तोर अपनी अवाज उठा सकता है अगर कितनी पुरानी पार्टी का खाता सिरो euro सकता है हर व्यापारी जो इनको चंदा नहीं देगा जवरतस्ति उसका खाता सीरो?, सवाल है क्या कोई CM जेल से सरकार चला सकता है, अगर कोई CM जेल में बंद हो तो क्या वो सरकारी फाइलों पर दस्खत कर सकता है। क्या आप वो कैबिनेट की बैच्छक ले सकता है और क्या वो अपने मंत्रियों से जेल में मुलाकात कर सकता है शरम ना कृत्ते करके जो जेल गया है वो जेल से सरकार चला रहा है ये देश की जनता को दिख गया अरविंद केजरिवाल जी का सलीच चहरा उनकी भरष्ट सोच और केवल पैसा कमाने वो राजनीती में आये थे अपनी जेब भरने आये थे जब एंजियो चला के जेबें भरके दिल नहीं भरा तो भरष्टा अचार करके एक के बाद स्वास्थे मंत्री शराब मंत्री शिक्षा मंत्री सब जेल में है सांसस से लेके उप मुख्य मंत्री और मुख्य मंत्री जिसके जेल में हो वो कैसी सरकार चलाते होंगे दिल्ली की जनता ठगी हुई मैसूस कर रही है अब भारत नहीं पूरे विश्व में एक एक देश एक आदमी जान गया है कि भारत की भारती जनता पार्टी की सरकार अब सारे विपक्ष को निप्टाने में जेल में डालने में लग गई है विपक्ष जो जनता की आवाज उठाता था जनता के सवाल उठाता था उसको रोका जाएगा जेल में बंद एक सीम क्या क्या कर सकता है और क्या नहीं जेल से सरकार चलाना कितना प्रैक्टिकल होगा ये जेल के नियमों से लेकर जेल परशासन की इजाज़त वर निर्फर करता है क्या सीम के जिवाल जेल से वीडियो कांफरेंसिंग के ज़रिये या सभी मंत्रियों को बुलाकर कैमिनेट मीटिंग कर सकते हैं फाइलों पर दस्तखत कर सकते हैं ये पूरी तरह से जेल परशासन की मंजूरी पर निर्फर करता है बिना जेल परशासन की मंजूरी के सीम के जिवाल कैमिनेट मीटिंग नहीं कर पाएंगे यानि कि अगर अर्विन के जिवाल सीम पत से इस्तिफा नहीं देते हैं और जेल से इस सरकाद चलाने की मनशा रखते हैं तो इसमें जेल प्रशासन की बहुत बड़ी भूविका होगी नर्शे माराओ जी पर केस चले हैं तो कोई यह बड़ी बात नहीं है और कोई नई बात नहीं है दिल्ली सरकार के मंतरी और आपके नेता दावा कर रहे हैं कि के जिवाल पूरी तरह से जेल से सरकार चलाने को तैयार हैं यही वज़ा है कि जब दिल्ली सरकार में मंत्री आतरशी ने के जिवाल के ओर्डर वाले पत्र को पढ़कर मिडिया के सामने सुनाया तो सवाल उठने लगी कि क्या के जिवाल ने जेल से सरकार चलाना शुरू कर दिया है क्योंकि दिल्ली सरकार में मंत्री आतरशी के मताबिक के जिवाल ने हो ली के मद्दे नजर दिल्ली में पानी की सप्लाई की कोई कमी ना रहे इसे लेकर जेल से अपना पहला ओर्डर मंत्री आतरशी को दिया है जरा दीखिये कि जवाल के पहले ओर्डर में क्या लिखा है मुझे पता चला है कि दिली के कुछ हिलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याइं हो रही है इसे लेकर मैं चिंती थूँ चुकि मैं जेल में हूँ इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीप नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संख्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुखे सचीयू समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दिचिए ताकि जनता को किसी तरकी परिशानी ना हो जनता की समस्याओं का तुरंट और समुची समधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर उपर आज जिपाल महोदे का भी सहयोग ले वे भी आपकी मदद जरूर करेंगे अर्विन केजरिवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याओं हो रही है इसे लेकर मैं चिंतित हूँ चूकी मैं जेल में हूँ इस वज़े से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए गर्मिया भी आ रही है जहां पानी की कमी है वहां उचित संक्या में टैंकरों का इंतिजाम कीजिए मुखे सचेव समेट अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जन्ता को किसी तरहां की परिशानी ना हो जन्ता की समस्याओं का तुरंट और समूचित समाधान होना चाहिए जरूरत पढ़ने पर ओपराजिपाल महोदे काभी सहयोग ले दिल्ली के मुखे मंतरी के दफर को इल्लीगल तरीके से अपरेट किया जा रहा है दिल्ली के मुख्य मंत्री के दफ्तर को हाईजेक किया हुआ है जिस अफसर को अर्विंद केजरिवाल जी ने मुख्य मंत्री के तौर पर अपने साथ लगा रखा हो और उसकी इजाज़त दिल्ली के लेफिनेंट गुवर्नर साब ने दियो जो केवल और केवल उसी को अधिकार है चिठी इशू करने का वह भी तब जब मुख्य मंत्री जी उनसे कमुनिकेट करके कहें कि मेरे भ्याव पे चिठी इशू करो लेकिन आप देखिए किसी अफसर का नाम नहीं है किसने इशू दफ्तर के चीफ मिनिस्टर के आफिस के कहने पर किसने चीफ मिनिस्टर के आफिस पर ये चिठी जारी कि उसका नाम बता नहीं है ये बिना आफिस ओर्डर जो है बिना किसे नंबर के है अब ऐसे हालात में सवाल उठ रहे हैं कि क्या कि जिवाल को एहसास हो गया है कि वो जेल में लंबे वक्त तक रह सकते हैं या फिर लोग सभाच चुनाओ को लेकर कि जिवाल जेल से जनता के बीच सानभूती हासिल करने की कोशिश में हैं क्योंकि आप नेता जेल में बंद के जिवाल के पक्ष में महाल बनाने लगे हैं बीजेपी का आरोब है कि दिल्ली सरकार ड्रामे बाजी पर उतराई है और इसलिए अब 31 मार्च को दिल्ली के रामलिला मैदान में रैली करने का ऐलान किया जा रहा है आपके दावे के मताबिक इंडिया गठवंदर पूरे दमखम के साथ 31 मार्च को दिल्ली के रामलिला मैदान में विशाल रैली करने जा रही है आपके इस ऐलान के बाद से बीजेपी इंडिया गठवंदर पर हमला और हो गई है आपका कहना है कि मोदी सरकार के खिलाप लोग तंतर को बचाने के लिए ये रैली होने जा रही है हमने कभी नहीं पूचाए कि सम्धान की कसम ठाने वाला बच्चों की नग्रों को छोड़े सम्धान की शपत लेने वाला सरकार का भुख्या घरासत में दिल्ली ने ये करन कभी ना पेशिक किया नग्री सोचा अरा दिल्ली की जबता इसे देखते को बढ़ी है सेक्डों रेड के बाद हजारों लोगों को क्वेश्चन करने के बाद आम आदमी पार्टी के किसी भी नेता किसी भी मंत्री किसी भी कारेकर्टा के पास से एक रुपे की भी प्रसीड्स आफ क्राइम की रिकवरी नहीं हुई के जवाल पर मचे घदर के बीच एडी सीम के जवाल और बी आरिस के के कविता से पूछ ताच कर सकती है सुत्रों से जो ख़वरे आ रही है वो तो यही संकेत दे रही है दिले शराब नीती मामले में मुख्यमंत अर्विंद के जिवाल और बियार इसके नेता के एक कविता को आमने सामने बैठा कर पूछ ताच हो सकती है एडी ने के कविता को 15 मार्च को हैदराबाद से गिरफता किया था जबकि के जिवाल को शराब नीती केस में 21 मार्च को अरिस्ट किया गया एडी के मताविक मुबाइल का डेटा डिलीट किया गया है ताके शराब घोटाल इसे जुड़े कुछ समूतों का पता न चले इसे लेकर जो फॉरेंसिक रिपोर्ट आई थी उस सिलसिले में भी के कविता से पूछ ताच कर दी है एडी के सुत्रों की माने तो कविता और के जिवाल से एक ही जैसे सवाल अलग अलग में ठाकर किये जाएंगे दिली का सौ करोड का शराब घोटाला मुख्यमंत्री के जिवाल और बियारिस की नेता के कविता के गले की हड़ी बन चुका है दिली शराब निती में मनिश सिसोदिया और संजे सिंग पहले से ही हिरासत में है इस मामले में अब अर्विद के जिवाल की गिरफतारी भी हो चुकी है के जिवाल 28 मार्स तक एडी की हिरासत में रहने वाले हैं जहां उनसे जाच एजेंसी पूछ ताच कर रही है एडी की गिरफतारी के खिलाफ के जिवाल ने दिली हाई कोट का दर्वाजा भी खटखटाया था हलाकि उन्हें अदालत से कोई रहत नहीं मिली है और कोट ने उनकी याचका पर ततकाल सुनवाई से इंकार कर दिया है वहीं बियारिस नेता के कविता को 26 मार्स तक एडी की रिमान पर भेज दिया गया है कुल मिलाकर अब देखना होगा कि क्या आप के रहली और सड़क पर पदरशन के जिवाल की मुसीवत कम कर पाएंगी या नहीं